दोस्तों, इस दुनिया ने जैसी तबाही कोरोना वायरस के दौरान देखी, ऐसी तबाही शायद पहले कभी नहीं देखी। दुनिया के नक्शे में शायद ही कोई ऐसी जगह बची हो जहां कोविड का असर नहीं देखा गया, जहां इसने पूरी दुनिया को चपेट में ले लिया। वहीं भारत में एक ऐसी जगह मौजूद है जहां कोरोना जैसी बीमारी लोगों को छू तक तो क्या पहुंच तक नहीं पाई, और न सिर्फ वो बीमारी बल्कि आज तक यहाँ कोई इंसान भी नहीं पहुंच पाया है। और जो कोई वहां जाने अनजाने पहुंच भी गया उसे वहां के लोगों ने मौत के घाट उतार दिया। तो आखिर कौन सी है वो जगह और क्यों आज तक इंसान वहां के इंसानों की बस्ती में नहीं पहुंच पाया? चलिए जानते हैं इन सभी सवालों के जवाब आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, जहां आज भारत पूरी दुनिया से अपने रिश्ते बना रहा है, वहीं भारत में ही एक ऐसी जगह है जहां के लोगों का दुनिया से तो क्या भारत के लोगों से भी आज तक कोई कांटेक्ट नहीं बना है। हमारे देश का ये वो इलाका है जिसका साठ हजार सालों से किसी भी तरह की सभ्यता से कोई पाला नहीं पड़ा। यहाँ ना तो कोई जा सकता है और ना ही इन लोगों से मिल सकता है। तो दोस्तों, अगर आप अभी तक नहीं समझे हैं तो बता दें कि हम बात कर रहे हैं andman and nicobar द्वीप समूह पर मौजूद नॉर्थ सेंटिनल द्वीप की, जिस पर कई हजार सालों से इंसान रह तो रहे हैं, लेकिन हम आज तक ये नहीं जान पाए हैं कि वो क्या खाते हैं, कौन सी भाषा बोलते हैं। और महज तेईस वर्ग मील के इस छोटे से द्वीप पर सुनामी तूफान जैसी कई परेशानियों के बावजूद ये खुद को जिंदा कैसे रखे हुए हैं। दोस्तों, बता दें कि भारत का ये कबीला लगभग तीस हजार साल पुराना है, जिसकी रहस्यमयी परंपराएं दुनिया भर के लिए एक रहस्य बनी हुई है। ऐसा माना गया है कि आज भी यहाँ पाषाण काल यानी कि स्टोन एज चल रही है। एक अनुमान के मुताबिक यहाँ पर स्त्री और पुरुष मिलाकर कुल चार सौ से पाँच सौ लोग रहते हैं। ये भी माना गया है कि ये लोग अफ्रीकी जनजाति समूह के लोग हैं और करीब साठ हजार साल पहले यहाँ आए थे। जानकारी के लिए बता दें कि ये भारत की एक खूबसूरत डेस्टिनेशन andman and nicobar के पोर्ट ब्लेयर से महज पचास किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। कुछ साल पहले ये आइलैंड अचानक से चर्चा में आ गया क्योंकि यहाँ के कबीले वालों ने अमेरिकी टूरिस्ट जॉन एलन चाउ की तीर मारकर हत्या कर दी। दरअसल जॉन जानता था कि इस द्वीप पर रहने वाले आदिवासियों से किसी भी तरह का संपर्क बनाना मना है, लेकिन ये जानने के बावजूद ये टूरिस्ट इस आइलैंड के अंदर गया और उसका रिजल्ट अच्छा नहीं रहा। दोस्तों, इस North sentinel island की कहानी शुरू होती है बारह सौ छियानवे से। एक्सप्लोरर मार्को पोलो ने अपने मेमोयर्स में लिखा है कि North sentinel island के लोग आदमखोर हैं, इनके तेज दांत और लाल आंखें होती हैं और ये जिसे भी देखते हैं उसे मार डालते हैं। हालांकि मार्को पोलो ने तो ये लिख दिया, लेकिन इतिहासकार इस बात को सच नहीं मानते। वो तो मानते हैं कि मार्को पोलो ने अंडमान की जमीन पर कभी पैर तक नहीं रखा। इतिहासकार मानते हैं कि ये सभी बातें सुनी सुनाई हैं। खैर, अगर बात करें मॉडर्न हिस्ट्री की तो उसके बाद North sentinel island का पहला ऑफिशियल जिक्र सत्रह सौ इकहत्तर में हुआ, जब ईस्ट इंडिया कंपनी का एक जहाज सर्वे करने के लिए इस इलाके में पहुंचा। तब इन लोगों ने द्वीप पर आग जलती देखी, लेकिन वो जहाज से नहीं उतरे। वहीं इसके लगभग छियानवे साल बाद इस आइलैंड पर साल अठारह में पहली बार एक आम इंसान का पैर पड़ा, जब एक कार्गो शिप इस द्वीप के किनारे क्रैश कर गया। इस दौरान शिप के छियासी लोग इस द्वीप पर उतरे। तब उन्हें द्वीप पर रहने वाले आदिवासियों के बारे में कुछ नहीं पता था। तब उन्हें लगा कि वहाँ कोई नहीं रहता और ऐसे में उन्होंने रेस्क्यू होने तक वहीं रुकने का फैसला किया। लेकिन फिर तीन दिन बाद एक सुबह इन लोगों पर अचानक से हमला हुआ। उन्होंने देखा कि बहुत से लोग जिन्होंने कपड़े नहीं पहन रखे, उन पर तीर भाले चला रहे थे। बड़ी मुश्किल से इन लोगों ने अपनी जान बचाई और फिर एक कंपनी के जहाज़ ने इन्हें रेस्क्यू किया। फिर इसके ठीक तेरह साल बाद इस द्वीप के लोगों यानी कि सेंटिनली लोगों और मॉडर्न मैन का फिर से आमना सामना हुआ, जब andman and nicobar में रॉयल नेवी के एक ऑफिसर मॉरिस पोर्टमैन को नियुक्त किया गया। वो इस आइलैंड के बारे में जानना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने सोचा कि वो कुछ लोगों को किडनैप करके अंडमान ले आएँगे और उनके साथ दोस्ती करेंगे ताकि उनके बारे में और अच्छे से जान सके। इसके लिए वो एक टुकड़ी लेकर North sentinel island पहुँचे। काफ़ी दिनों की खोज के बाद उन्हें एक बूढ़ा आदमी, एक औरत और चार बच्चे मिले, जिन्हें ये अपने साथ पोर्ट ब्लेयर ले आए। वहाँ आने के कुछ वक्त बाद आदमी और औरत कुछ ही दिनों में मर गए और फिर जब बच्चों की भी तबीयत खराब रहने लगी तो पोर्टमैन ने उन्हें कुछ गिफ्ट देकर उस द्वीप पर वापस छोड़ दिया। लेकिन दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि इन लोगों की बॉडी में हम आम इंसानों का इन्फेक्शन लग गया था और इस कारण जब वो बच्चे वापस लौटे तो उनकी वजह से ये इन्फेक्शन पूरी कम्युनिटी में फैल गया। फिर इसके बाद कभी भी अंग्रेज़ों की तरफ़ से इस आइलैंड के लोगों से कांटेक्ट करने की कोशिश नहीं की गई। इसके बाद अठारह में ऐसा कहा जाता है कि एक कैदी काला पानी से भागकर एक जुगाड़ नाव के ज़रिए इस आइलैंड तक जा पहुँचा था। कुछ दिन बाद एक सर्च पार्टी उसके पीछे पीछे वहाँ पहुँची तो उन्हें उसकी लाश मिली, जिस पर तीर के निशान थे और उसका गला रेत दिया गया था। फिर इसके लगभग सत्तर साल तक कोई इस आइलैंड के नज़दीक तक नहीं गया। आज़ादी के बाद भी भारत सरकार की तरफ़ से इस आइलैंड के लोगों से कांटेक्ट करने की कोशिश नहीं की गई। फिर बाद में सरकार ने कुछ शोधकर्ताओं को इस आइलैंड पर जाने की इजाज़त दी। सरकार से परमिशन मिलने के बाद साल उन्नीस सौ सड़सठ में एंथ्रोपोलॉजिस्ट त्रिलोकनाथ पंडित इस आइलैंड पर पहली बार गए। त्रिलोकनाथ पंडित एकमात्र ऐसे इंसान हैं जो इस जनजाति से दोस्ताना संबंध बनाने में सफल रहे। फिर 1966 से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच उन्होंने इस द्वीप की कई यात्राएँ की। वो पहली बार एक सरकारी दस्ते के साथ पहुँचे थे। उनकी नाव आइलैंड तक गई और दूरबीन से देखा तो उन्हें सेंटिनली आदिवासी दिखाई दिए, लेकिन बोट देखते ही वो जंगल की ओर भाग गए। इसके बाद टीएन पंडित और उनकी पार्टी ने कदमों के निशानों का पीछा किया तो अंदर जंगल में उन्हें 18 झोपड़ियाँ दिखाई दी। ये पहली बार था जब इन लोगों के बारे में कुछ पता चला था। झोपड़ियाँ घास और लकड़ी की बनी थी। अंदर आग जल रही थी और वहाँ शहद और कई तरह की चीज़ें थी। लकड़ी के कुछ बर्तन थे, कुछ भाले और तीर भी थे। उन तीरों की नोक पर लोहा लगा था, जिससे पता चला कि ये लोग मेटल से वाकिफ थे। इस ट्रिप में इन लोगों ने किसी आदिवासी से मुलाकात तो नहीं की, लेकिन ये वहाँ कुछ मेटल के बर्तन और नारियल ज़रूर छोड़ आए।
इसके बाद आपको बता दें कि 1970 तक ये इलाका सरकारी पहुंच से बाहर ही रहा। फिर 1970 में सरकार ने यह तय किया कि कम से कम वहां पर मार्किंग तो जरूरी है, इसीलिए 1970 में सर्वे के लिए आई एक पार्टी ने द्वीप पर एक पत्थर लगाया जिस पर लिखा था कि ये द्वीप भारत का हिस्सा है। इंटरनेशनल कम्युनिटी में इस आइलैंड के चर्चे हुए तो 1974 में नेशनल जियोग्राफिक की एक टीम यहाँ डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए आ पहुंची। आपको बता दें कि दुनिया में जब भी एक अनटच्ड ट्राइब से पहला कांटेक्ट किया जाता है तो कुछ तरीके आजमाए जाते हैं और इस दौरान भाषा से बात नहीं हो सकती, इसीलिए उनके साथ कुछ गिफ्ट देकर उनसे कांटेक्ट बनाए जाते हैं। साथ ही इशारों से बात करने की कोशिश की जाती है। नेशनल जियोग्राफिक की टीम ने भी यही तरीका अपनाने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही उनकी नाव आइलैंड के नजदीक पहुंची उन पर तीर चलने लगे। एक तीर सीधा डायरेक्टर को लगा, जिसके बाद ये टीम वापस लौट आई। तीन दिन लगातार कोशिश करने के बाद ये टीम टापू के किनारे तक जा पहुंची। इस दौरान टीम ने कुछ गिफ्ट छोड़े, जिसमें कुछ नारियल, कुछ बर्तन, एक प्लास्टिक की कार और एक गुड़िया जैसे कुछ गिफ्ट शामिल थे। ऐसा कहा जाता है कि उन लोगों ने बर्तन और नारियल तो ले लिए, लेकिन प्लास्टिक की गुड़िया और कार को जमीन में गाड़ दिया। उसी साल नेशनल जियोग्राफिक मैगजीन में सेंटिनली आदिवासियों की पहली बार तस्वीर छपी। नीचे लिखा था, यहाँ शब्द नहीं तीर बोलते हैं। इसके बाद सत्तर और अस्सी के दशक में कई बार सेंटिनली लोगों से कांटेक्ट करने की कोशिश तो हुई और गिफ्ट लेने को सेंटिनली लोग तैयार भी हुए, लेकिन कोई ज्यादा नजदीक पहुंचने की कोशिश करता तो वो बदले में तीरों से स्वागत करते। इसके बाद सेंटिनली लोगों से एकमात्र कांटेक्ट साल उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ, जब एंथ्रोपोलॉजिस्ट की एक टीम इस द्वीप पर पहुंची। इस टीम में टीएन पंडित के साथ साथ उनकी जूनियर मधुमाला चट्टोपाध्याय भी शामिल थी। मधुमाला के रूप में पहली बार सेंटिनली लोगों का सामना एक मॉडर्न महिला से हुआ और इसका असर भी दिखा। ऐसा कहा जाता है कि तोहफे लेने के बाद एक आदिवासी पुरुष ने मधुमाला की ओर धनुष तान दिया। उसी समय एक आदिवासी महिला ने उस पुरुष को धक्का देकर तीर चलाने से रोक दिया। इस दौरान पहले टीम की तरफ से पानी में बहाकर नारियल दिए गए, जिसके बाद सेंटिनली लोग कुछ नारियल हाथों से लेने को भी तैयार हो गए, जिनकी कुछ तस्वीरें भी वायरल हुई थी। अब दोस्तों सभी तरह के हथकंडे अपनाने के बावजूद इन लोगों से कांटेक्ट करने की सभी कोशिशें फेल हो रही थी, जिसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में सरकार ने इस पर पूरी तरह से रोक लगा दी। वहीं साल 2004 में सुनामी के बाद इस आइलैंड का हवाई मुआयना किया गया तो पता चला कि ये लोग सुनामी भी सर्वाइव कर गए थे और जब यहाँ पर आपदा आई थी तब सरकार की तरफ से खाने के कुछ पैकेट गिराए गए थे, लेकिन हेलीकॉप्टर देखते ही आदिवासियों ने उस पर तीर चलाना शुरू कर दिया, जिसका मतलब साफ था कि उन्हें किसी भी तरह की मदद की जरूरत नहीं थी। वहीं अगर बात आज की करें तो भारत सरकार की तरफ से अब इस इलाके में जाने पर पूरी तरह से बैन है, लेकिन साल 2006 में कुछ मछुआरे यहाँ केकड़े पकड़ने चले गए थे और फिर तीन दिन बाद उनकी लाश बीच पर दिखी। उन्हें बांस से लटकाकर बीच पर खड़ा कर दिया गया था, जिसे एक चेतावनी के तौर पर समझा गया। इस दौरान जब लाश वापस ले जाने की कोशिश हुई तो उस टीम पर भी आदिवासियों ने तीरों से हमला किया। अब चूंकि सेंटिनली लोगों से कांटेक्ट करना मना है, इसीलिए भारत सरकार का कोई भी नियम यहाँ लागू नहीं होता।
मतलब इस इलाके में गए और मारे गए तो ये आपकी खुद की ज़िम्मेदारी है। और इस तरह इस आइलैंड का मॉडर्न ह्यूमन से किसी भी तरह का जुड़ाव नहीं हो पाया। खैर दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या ये लोग कभी बाहरी दुनिया के संपर्क में आ पाएँगे और क्या आम इंसानों की तरह ज़िंदगी जी पाएँगे? नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। आज की ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और ऐसी सभी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। फिर मिलेंगे किसी ऐसी ही वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।